एक समय की बात है, एक छोटी से गाउ में एक सुन्दर हवेली थी। इस हवेली के मालिक का नाम था रमेश और उसके दो बेटे थे। मोहन और सोहन जो की गाउं के सबसे प्रशंशनी यूवकों में से एकीने जाते थे। एक दिन जब रमेश हवेली से बाहर गया था, तब मोहन और सोहन को थोड़ी से प्रशंशनी जोड़ी थी।